नमस्कार सातियों मैं बेद प्रकाश आपके अपनी यूट्यू चनल प्रकाश स्टिडी में आपका स्वागत करता हूं सातियों आज 9 जनवरी 2023 है आज जो सीटेट का जो सेकंड स्टिप्ट का पेपर हुआ है आज इस वीडियो में सामाज एक यह सोसलोजी से सम्मनेत जितने भी क्वेश्चन हैं इस वीडियो में करेंगे इससे पहले हम बाल विकासे में शिक्चा सास्त्र और एक आपकी सामाज विज्ञान पर वीडियो बना चुके हैं आप लिलिट में जाके देख सकते हैं आईए इस्टेट करते हैं क्वस्चन नमर एक सट से एक सट में पूचा गया है निमल खित का सुमेल कीजिए तता सही विकलब का चैन कीजिए आपको ये मिलान करना है इसका मिलान होगा आपका किन सरकार हो जाएगी आपकी एका सेकेंड से हो जाएगा यानि 2000 रुपे का नया नोट जारी करने का निर्ण लिया किन सरकार लेती है ये और राज्य सरकार आपकी ये खेत्रिय परिभन कार्यालय बनाने का निर्ण लेती है और इस्थाई सरकार इस्थाई सरकार आपकी रतनागिरी एक हिस्से को खोलने का निर्ण लेती है सब्सक्राइब कर लें जिससे आने वाला नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुंच पाए कुछन नमर बासट है आकस्मिक रोजगार से क्या अविप्राय है इसका सही अंसर आप्शन नमर तीसरा हो जाएगा यानि नियुक्ति करता द्वारा जरूरत के अनुरूप मजदूर अगला नेक्ट कॉशन नमर 63 63 में पूचाए वहस्तर ब्यापार में निमले कितमे से कौन सा सबसे अधिक लाब कमाएगा नीच चार आप्शन दे रखे हैं सही अंसर आपको बताना है नमर 63 का सही अंसर क्या होगा 63 का सही अंसर आप्शन नमर 2 हो जाएगा यानि बहुर आइट यह कमपनी एक्ट कॉशन नमर 64 64 में पूचाए परजात अंत्र की बुनियादी विशिस्ता क्या है नीचे चार आप्शन दे रखे हैं सही अंसर आपको बताना है क्वशन नमर 64 का सही अंसर क्या होगा इसका राइट अंसर आप्शन नमर 3 हो जाएगा यानि समानता अगला नेचे पॉशन क्वशन नमर 65 65 में पूचा है कविता सुह पांच बजे बस अड़े पर चाय बीचती है वह साथ बजे दूर कूओं से पानी लेनी जाती है घर वापिस आकार वह खाना पनाती है कपड़े दोती है घर की सफाई करती है और फिर भाजार अपनी चाय की दुकान के लिए सामान लेने जाती है कविता सामान कर रही है सामना कविता सामना कर रही है नीचे चार option रेखे हैं, इन में से सही आंसर आपको छाटना है, 65 का सही आंसर क्या होगा? 65 का सही आंसर हो जाएगा, option number second, यानि दोहरा बोज का सामना कर रही है, next question, question number 66, 66 में पूचा है, निम्न लेखेत में से कौन से मौलिक अधिकार का हनन होगा, अगर जैन समुदाय के लोगों के एक समूह को जैन तीर्थकारों की सीखों पर सिक्चा केंदर खोलने की अनुमती नहीं दी जाती है, इस चार option रेके हैं, सही आंसर आपको बताना है, पूचन number 66 का सही आंसर क्या होगा? 66 का सही आंसर आपको पहला हो जाएगा, यानि सांस्क और सेक्षणिक अधिकारों का अधिकार, अगला नेक्ट पूचान, पूचारों की अधिकार से क्या अभिप्राय है, नीचे जार option रेके हैं, सही आंसर आपको बताना है, 57 का सही आंसर क्या होगा? इसका right answer option number second हो जाएगा, यानि नागर्यों का उनकी मौलिक अधिकारों के हनन होनी पर न्यायले में अप्पील करने का अधिकार है, next question, question number 58, इसमें पूचा है, सरवोच न्यायले के किस खेतर अधिकार के अंतरगत केंडरे मुराजियों के पीच विबाद को सामिल किया जा जाता है, नीचे चार option दे रखे हैं, सही answer आपको बताना है, 68 का सही answer क्या होगा, इसका सही answer option number पहला हो जाएगा, यानि प्रार्यमिक खेतर अधिकार, next question, question 69, इसमें पूचा गया है, निमले खेतर अभिकातन A और R को पढ़े, ये कहता है, इतिहास हैं सामराज्य वन संसा आदनों के लिए आदिवासियों पर निर्वर रहते थे, और B कहता है, आदिवासियों के पास बनों तक पहुंच का गहन ग्यान और साथ ही साथ अधिकतर वनों पर अधिकार भी था, सही विकलब को चुनें, नीचे चार option दे रखे हैं, सही answer आपको बताना है, 69 का सही answer क्य 59 का सही answer option नमर पहला हो जाएगा, यानि A और R दोनों सही हैं, और R सही विकलब का चैन कीजिए, यह कहता है, अल्प संख्या का सब्द का इस्तेमाल ऐसे समधायों के लिए किया जाता है, जो संख्या की द्रष्टी से वाकी आवादी के मुकावले बहुत कम हैं, और B कहता है, अल्प संख्या के सब्द केबल संख्या के सवाल तक ही सीमित नहीं हैं, वलकि सत्ता संसादनों तक पहुंच आदे मुद्दे इससे जुड़े हुए हैं, नीचे चार option दे रखे हैं, स 17 का सही आंसर क्या होगा, सत्तर का सही आंसर option नमर पहला हो जाएगा, यानि A और B दोनों सही हैं, यानि A और B दोनों सही होंगे, अगला नेच्ट कश्यान पसन हमारे कैत्तर, एक एतर में पूचा गया है, सबसे उचित विकल्ब को देते लेते हुए वाके को पूरा करें, सामाजी विज्ञान के सिक्षण में हम अंतर विसयक और पागम का प्रियोग करते हैं, खालिस्तान दे रखा है, खालिस्तान की जगे पर क्या आएगा, एक एतर के जो चार option द ता अंतर निर्वर्ता का निदर्शन करने के लिए, अगला नेक्ट कर्शन, कॉसन अवर वैतर, वैतर में पूचा गया है, सामाजी विज्ञान बच्चों को प्रमक रूप से तैयार करता है, एक पूचा है, स्वतंत्र रूप से सोचने की ख्यमता है तो, बी, अंद विश स्वास पर प्रेशन करने की ख्यमता है तो, सी, लिंग, पूर्वागरा और रूडियों की बनी पूर समझ को तोड़ने की समझ बनाने है तो, और डी कहता है, समुदाइक, नियम और सामाजिक आचरों का पालन, आचारों का पालन करने की ख्यमता है तो, नीचे चार C सही होंगे, यानि A में A और B और C इसमें सही होंगे, D option गलत होगा इसमें, अगला नेक्ट क्वेशन, Q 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 ब्रद करने के द्वारा, C कहता है, धेद भाव को साक्षों पर सामुहिक आद्म विसलेशनर की द्वारा, और D कहता है, समाज में पुरुसों और ये महिलाओं के बीच सक्ति बाद समंदों पर चर्चा करने के द्वारा, सही विकल्ब का चैन करें, नीचे चार उप्सन दे रखें, सही आंसर आपको छाटना है, 73 का उप्सन नमर 14 सही हो जाएगा, यानि C और D सही होंगे, यानि C और D उप्सन सही होंगे, इसमें पूचा गया है, सामाजी विज्ञान की कक्चा में अध्यापक एक विशेश संस्कृते के सिल्प तथ्य और लोक कथाओं का प्रियो करता है, ताके उस संस्कृती के संदर्व में छात्रों की जिग्यासा वनाई रखी जा सके, या उधारन है, ए, कहानी कथन का, बी, रोल प्ले का, सी, सुरोत पद्दती का, और डी, परेश प्रिश्ण का, सही विकलकवाच चैन करें, नीचे चार ओप्सन दिरखें, सही आंसर आपको चाटना है, 74 का सही आंसर क्या होगा, 74 का सही आंसर ओप्सन नमब चौता हो जाएगा, यानि C और D, C और D सही आंसर हो जाएगा, यानि C और D सही आंसर होगा, अगला नेचे पस्टन, पस्टन नमब चेविन्टी फाइव, इसमें पूचा गया है, सामाज विज्ञान का प्रहावी सिक्षण मातपून रूप से जुड़ा हुआ है, ये अपस्टन दे रखा है, परयोजन और असाइनमेंट के कार्यान वय के माध्यम से रटने को समझने के लिए, बी दे रखा है, इसम्रति स्टर सिक्षण और ब्यक्ति परक मुल्यांक तकनिकी से सीदे रखा है, अत्यदिक जटिल और महंगी सिक्षण सहायता का बार-बार उप्योग करने से, और D कहता है, इसकूली पुस्तकाला का सुचारू संचलन एवं संसाधनों को उप्योग में लाने की सिक्षण की चमता और स्वजनात्मकता से सही विकल्प का चुनाप करें, नीचे चार उप्षन दे रखे हैं, सही अंसर आपको चाटना है, 75 का सही अंसर क्या होगा, इसका उप्षन नमर चौता सही हो जाएगा, यानि A और D सही होंगे, इसमें A और D सही होंगे, अगला कॉस्टान, कॉस्टान नमर 76, 76 में पुचा है, एक लोग तांत्रिक अक्षा में सिख्षकों की क्या जिम्मेदारी है, नीचे चार उप्षन दे रखे हैं, इनमें सही अंसर आपको चाटना है, 76 का सही अंसर क्या होगा, 76 का अप्षन नमर 74 सही हो जाएगा, यानि छात्रों को अपनी बात स्वतर्ण रूप से कहने के यूपति परक अपसर प्रदान करना, अगला नेक्ट परसन, पसन नमर 77, किलप एक्टरक के अनुसार निमलिक्त में से कौन सी स्यक्षिक विदी, लोक तंत्र की संकल अपनाओं के शिक्षन के लिए सर्वत विदी है, नीचे चार उप्षन दे रखे हैं, सही अंसर आपको चाटना है, 77 का सही अंसर क्या होगा, इसका right answer option नमर पहला हो जाएगा, यानि परियोजना यानि प्रोजेक्ट विदी, next question, question नमर 78, 78 में पूचा है, विवाजन, विसयप और चर्चा के लिए आप कक्षा में कौन सा प्रात्मिक सुरूत ला सकते हैं, नीचे चार option दे रखें, सही अंसर आपको चाटना है, 78 का सही अंसर अंसर नमर पहला हो जाएगा, यानि दिल्ली के पुरानी किली में सन 1948 की सरनार्थी केंप की तस्वीर हैं, चित्र, अगला next question, question number 79, 79 में पूचा गया है, निमले की तमें से कौन सा विकल्प आलो चनात्म का चिंतन के विहतर अवसर पदान करने वाली सामाजी विज्ञान की कक्षा को विहतर तरीगे से दर्चाता है, ये कहता है, चात्र के वल सेक्षिक सिक्षन गतिविधी के अंत में सवा प्रिष्नकाल पूच सकते हैं, B. चात्रों के प्रिष्नकाल का समय, शिक्षक के प्रिष्नकाल के समय के अनुपात में अधिक है, C. कहता है, कक्षा में चार्चा के लिए विशय पर प्रमाण उपलब्द कराना, और D. कहता है, शिक्षक को विशय एक से अधिक विचार, द यह आंसर क्या होगा 79 का सही आंसर अप्शन हमार सेकेंड हो जाएगा यानि B C और D अप्शन सही हो गई अप्शन हमार दूसरा सही हो जाएगा इसमें B C और D अप्शन सही हो गई यानि B C और D अप्शन इसमें सही हो गई अगला नेक्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नमर असी इसमें पूचा है मालने के आप छात्रों को वेतन दरेंत्य करना सिखाना चाहती है निमले कि दमें से कौन सा आते प्रसंगिक है सही विकलब का चैन करें नीचे चार अप्शन दिरकें सही आंसर आपको छाटना है 18 का सही आंसर क्या होगा 18 का सही आंसर अप्शन नमर पहला हो जाएगा यानि A, B और C यानि A, B और C तीनों सही होंगे अगला प्शन प्शन नमर 81 81 में पूचा है सामाजिक विज्ञान की कक्चा के संदर्ब में A और B कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्ब का चैन कीजे कक्चा A बच्चों को द्वन्द संसलिष संगर्ष के वारे में जानने और पुझताज से दूर रखना चाहिए कतन B कहता है सिक्चा सास्त्रिय द्रेफ्टिकोंड से जो द्वन्द संगर्ष मीडिया में निपटा दिया गया हो जिस पर वहस एवं चर्चा हो चुकी हो वा कच्चा में सिक्चन के लिए आदेक उप्युक्त होगा नीचे चार ओप्चन दे रखें सही आंसर आपको चाटना है 81 का सही आंसर क्या होगा 81 का सही आंसर ओप्चन नमर सेकंड हो जाएगा पूँचा है नीवन लिखित में से कौन सा प्रिष्ण आलोचनात्म का चिंतन के द्रख्टिकॉंड के प्रियोग द्वारा उत्तर के लिए अवसर प्रदान करता है एक कहता है क्योंकि भारत में महिलाओं का प्रतिनिजित्व इतना कम है क्या आप समझते हैं कि अमेरिका और यूरोप ने महिलाओं के प्रतिनिजित्व के संतोष जनक स्थर्ष को प्राप्त कर लिया है भी कहता है क्या आप इस बात से सहामत हैं कि आर्थिक हिस्षिया करण और सामाजे के हिस्षिया करण आपस में जुड़े हुए हैं क्यों और सी कहता है आप सरकार सब्द से क्या समझते हैं पांच तरीकों को सूची ब्रत कीजिए जिन से सरकार लोगों को प्रवावित करती है सही विकल्ब का चैन करें नीचे चार आप्सन दे रखें सही आंसर आपको चाटना है 82 का सही आंसर क्या होगा इसका राइट आंसर आप्सन नमर सेकेंड हो जाएगा यानि A और B सही होंगे इसमें आपके A और B सही होंगे अगला नेक्ट कर्शान कॉसन नमर 83 83 में पूचा है निमले कितमे से कौन से उधारन प्रात्मी के स्रोतों के है A चित्र B विस्वकोस C भाशान और T डाइरिया सही विकलब का चैन करें नीचे चार आप्सन दे रखे हैं आज में से सही आंसर आपको चाटना है 83 का सही आंसर क्या होगा 83 का सही आंसर आप्सन आमर सेकेंड हो जाएगा अगला नेक्ट क्वेशन क्वेशन नमर 84 साथी अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक सेर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले हैं जिससे आने वाला नोटिपिकेशन आप तक जल्द पहुँच पाए क्वेशन नमर 84 है सामाजी विज्ञान के वारे में सामान्य व्रांत धारणाओं के संदर्व में कथन ए और कारण आरखो पढ़िये कथन ए सामाजी विकास को पाठ़ चर्याब में दूसरे विशेयों की तुल्ला में कम स्मात्व मिलता है कारण आरख दे रखा है छात्र सामाजी विज्ञान की अंतर वस्तु को समझने में आरूचिकर या उदासी महसूस करते हैं सही विकल्पा चैन कीजिए नीचे चार आप्सन दे रखें सही आंसर आपको छाटना है 84 का सही आंसर क्या होगा 84 का सही आंसर आप्सन नमर पहला हो जाएगा यानि A और R दोनों सही हैं तथा R सही व्याक्षा करता है A की यानि A और R यानि कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण है ये A की यानि कथन की सही व्याक्षा करता है अल्ला नेक्ट पर्सन क्थन नमर 85 परियोजना रिपोर्ट के कुछ भाग है 85 का सही आंसर क्या होगा 85 का सही आंसर अप्शन नमद तीसरा हो जाएगा यानि C, D, A, B तथा E होंगे C, D, C, D, A, B, E इसमें होंगे करम अनुसार अबला नेट कॉच्टन देख लेते हैं 86 इसमें पूचा है परियोजना रिपोर्ट के मूल्यांकन के लिए निर्देशों के सुत्री करण के लिए निमलेक्द में से सवसे कम मतोद दिया जाता है नीचे चार अप्शन दे रखें सही आंसर आपको छाटना है 86 का सही आंसर क्या होगा इसका राइट आंसर अप्शन नमर चोथा हो जाए यानि सिक्षक का मार्ग दर्शन अगला नेट पर्शन परस्ट नमर 87 87 ने पूचा है नेमन प्रिष्ण में कौन सी यानात्मय प्रिगिया का आकलन होता है भारत में गरिवी कम करने में महात्मा गांदी राइटिया ग्रामीड रोजगार गारंटी अधिनियम की प्रभाव का अध्यन कीजिए नेचे चार आप्शन दे रखें सही आंसर आपको छाटना है 87 का सही आंसर क्या होगा 87 का सही आंसर आप्शन आमर सेकेंड हो जागा यानि मूल्यांकन Next question 88 88 में पूचा गया है निम लिखेत प्रिष्णों के मैं कौन सा संकलाना आत्म का ज्यान को आखता है नीचे चार आप्शन दे रखें सही आंसर आपको छाटना है 88 का सही आंसर क्या होगा इसका सही आंसर आप्शन आमर सेकेंड हो जागा यानि अंतर जनित वह वहेड जनित वल क्या होता है अगला Next question प्वस्टन आमर 89 इसमें पूचा है नियस्टुल्क और अनिवारे सिक्षा वाल अधिकार अधिन्यम 2009 के अनुसार मूल्यांकन कार प्रणाली के विकास की समय निम्न लिखित में से कौन सा विचारणिय होना चाहिए नीचे चार आप्शन दे रखे हैं सही आंसर आपको छाटना है 89 का सही आंसर कौन सा होगा इसका सही आंसर आप्शन नमर चौथा हो जाएगा यानि बच्चों को भय अविगात और चिंता मुक्त वनाएगा अगला नेच्ट कौस्टन कौस्टन नमर नब्ब नमर में पूचा है सामाजिक विज्ञान की कक्षा में अधिगम के लिए आंकलन निच्चित करता है एए अप्शन कहता है सिख्चक को अपनी सिख्चन अधिगम पिक्रिया को पुनरावलोकन समिक्चा तता रूपांतरिक करने के लिए बी कहता है छात्रों का अपने समवयसकों के आंकलन का लगातार प्रियोकरना सी कहता है आंकलन के भावविदी रणनीतियों का प्रियो करना और D कहता है आंकलन के रूप रेका को प्रतिपादित करते समय बोड के दिशा निर्देश प्रियो करना नीचे चार ओप्सन दे रखे हैं इन मैंसे सही आंसर आपको छाटना है 90 का सही आंसर आप्सन नमर सेकेंड हो जाएगा यानि A और C सही होंगे इसमें यानि A और C इसमें राइट आंसर होंगे साथियो इसमें सामाजे के सभी क्वेशन कंप्लीट हो चुके हैं अब आगे हम नीचे सामान इंदी पर वीडियो बनाएंगे अगर आपको सामान इंदी पर वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके वस्ते बताएं आज हम इस वीडियो को यह पर समाप्र करते हैं धन्यवाद